नमस्कार दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि घर में लक्की बैंबू प्लांट वास्तु दोस्त को कैसे दूर करता है वैसे ही यह फैंग्सुई में आता है और फैंग्सुई का भारत में परचलन बहुत तेजी से बढ़ रहा है हम इसका बायो कार्ट भी करते हैं क्योंकि यह फैंग्सुई चाइना से निकली है लेकिन वास्तु दोस्त में हम इनके उपायों को जुठला नहीं सकते लेकिन मैं चाहूँगा कि आप कोई भी प्रोडेक्ट यूज करें तो अपने भारत वर्ष्ट का करें जैसे कच्व के इस्तिमाल करते हैं कच्व के चाइनिजंग suddenly है और हुमारे भारत के बने हुए भी है लेकिन कच्व को महत्व जितना चाइनिज यह फ्यंक सुई में.." में दिया है उससे कई गुना हमारे जोतिष में दिया है क्योंकि कुर्म अवतार कच्व पूजन में वास्तु में उनका बड़ा महत्तव है चलो इसकी बात अगली वीडियो में करेंगे आज का विश्य हमारा है लक्की बैंबू जो आपको वीडियो में दिखा रहे हैं बैंबू प्लांट जिसे हिंदी में बांस का पेड कहा जाता है लोगों को घर की सजावट का बहुत सोक होता है जिहां इसके साथ ही लोग आज कल अपने घरों के आस पास छोटा सा गार्डन भी बनाते हैं और उसमें बहुत सारे पोधे भी सजावट के लिए लगाते हैं अगर आप घर में सुकसानती चाहते हैं तो आप उस छोटे से गार्डन में बांस का पेड लोग कहते हैं सुनने में आया है कि बांस घर में अच्छा नहीं होता लेकिन ऐसा नहीं है सबसे सुद्ध तो बांस ही माना जाता है आए जानते बांस का पेड लगाने के कुछ फाइदे और इसको किस तिसामें लगाना चाहिए उसका भी मैं आपके परसंद का उत्तर दू है और मेल जोल बढ़ता है यह दिखने में बहुत अच्छा होता है इसलिए आप इसे किसी तोहार या स्पेशल अफसर पर भी अपने दोस्तों या इस्तेदारों को गिफ्ट में दे सकते हैं यह घर से नेग्टिव एनरजी को दूर करके पोजिटिव एनरजी लाता है जिस इसे हेल्थ भी सही रहती है स्वास्ते भी ठीक रहता है इसका इस्तमाल घर करने से घर की समर्दी आते हैं सुकसानती भी रहती है बांस का पेड को घर में लगाने से घर से बिमारियां दूर होती है घर में अगर कोई न कोई बिमार रहता है तो स्वास्ते के लिए अच्छ घर के स्वामी घर का जो मालिक है करता धरता है प्रधानचारी है स्वामी पर किसी तरह की आर्थिक प्रसानी नहीं आते है यानि कि कर्ज उतरता है कर्ज चड़ेगा नहीं और कितने बांस के पेड़ लगाने चाहिए जैसी ये कहीं टंडिया दिख रहे हैं आपको हाला कि इसका कोई फिक्स अनुमान नहीं है आप कितने भी पेड़ लगा सकते हैं दो चार पांस आत कितने भी इसका कोई फिक्स अनुमान नहीं है फिर भी अगर आप हैंक सुईन के अनुसार लगाना चाहते हैं तो कुछ इस परकार लगाएं साधी और प्यार के लिए दो ब लगा सकते अपने करियर में सफलता पाने के लिए चार बांस का पेड़ घर में लगाएं और पूरे प्रिवार के अच्छे स्वास्थे के लिए साथ बांस की डंडी के साथ प्रेज लगाएं यानि की बांस की साथ डंडिया होनी चाहिए मानसिक सांती के लिए दस बांस का पेड लगाएं बांस का पेड दक्षिन पूरव दिशा में लगाना बहतर माना जाता है क्योंकि इस दिशा में लगाने से घर में सांती बनी रहते और धन का आगमन होता है बांस का पेड लगते समय मतलब जब आप रखोगे ध्यान रखें कि इसे खिड़की के आस पासे ऐसी जगह पर ना रखें जहां धूप सीधी आती हो इससे पोदा जल जाएगा और ख्राव हो जाएगा इसे भूल कर भी ना टांगें बिल्कुल लटकाना नहीं है इससे पोदा ख्राव हो जाएगा और घर में negative energy आएगी इसे आसानी से घर के dining table या घर की किसी भी हिसे में सजावट के लिए रख सकते हैं ध्यान रहे या पोदा मुर्जाना नहीं चाहिए और पाने भी इसका हर रोज नहीं बदलना चाहिए काफी सनय के बाद बदलना चाहिए हफते दस दिन के बाद बदल सकते हैं लेकिन पूरण जानकारी कैसे क्या है और भी इसके बारे बहुत सी खुविया रहसे में बात हैं अगली वीडियो में बताएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी बनती जारी है मेरे दोस्त आज के लिए तना जुड़े रहे हमारे साथ वीडियो को शेर करें लाइक जुरूर करें जी कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं धन्यवाद